Dear students, first of all very much good morning to all of you. हमारा जो यूनिट चल रहा है वो है बिजनेस सर्विसेज का, और उसके अंदर जो हमारा लेसन शुरू हो चुका है वो है insurance का। हमने insurance के बारे में काफ़ी डिटेल से काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। Insurance का मीनिंग क्या है, डेफिनेशन क्या है, insurance की फीचर्स क्या हैं, insurance क्या होता है, difference between reinsurance and assurance कर चुके हैं, difference between double insurance and reinsurance क्या होता है, ये सब चीज़ें सारे कॉन्सेप्ट हमने कर चुके हैं। जो डिफरेंसेस थे री इंश्योरेंस और डबल इंश्योरेंस के वो भी कर चुके हैं, और जो insurance और एश्योरेंस के बीच डिफरेंस थे वो भी हम कर चुके हैं। आज की जो वीडियो बनाई गई है वो स्पेशली जो वीडियो बनी है वो है Principles of insurance के ऊपर। डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा मैं आपको पहले बता देता हूँ, जो Principles of insurance हैं वो थोड़े से डिफ़िकल्ट भी हैं और थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट भी हैं। तो थोड़ा सा मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही आपको एक बात बता रहा हूँ कि थोड़ा सा Principle of insurance पे आपको ध्यान ज़्यादा देना पड़ेगा और थोड़ा इसको ध्यान से समझना होगा। है आसान, धीरे धीरे करेंगे आपको सारे समझ में आ जाएँगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं Principles of insurance. सबसे पहला हमारा जो है Principle of insurance है principle of utmost good faith. मैं आपको बताता हूँ क्या होता है ये principle of utmost good faith. It refers that no material और important facts should be concealed by both the parties to insurance contract. Insurance part, insurance contract की दो पार्टी होती हैं, एक insurance करवाने वाला और एक insurance करने वाला। तो यहाँ पर जो बात कही गई है इस Principle of insurance की कि principle of utmost good faith के अंदर कि दोनों के बीच में क्या होना चाहिए, गुड फेथ होना चाहिए। यहाँ पे एक वर्ड यूज, यूज किया गया है कंसील। कंसील का मतलब होता है छिपाना। इसका मतलब ये है कि जो भी insurance करवाने वाला है और जो भी insurance करने वाला है वो दोनों पार्टी आपस में कोई भी बात नहीं छिपाएँगी। अगर कोई भी ऐसा पॉइंट insurance कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई भी ऐसा पॉइंट है जो insurance करवाने वाले के लिए नुकसानदायक है तो insurance करने वाले को, insurance कंपनी को वो पॉइंट पहले ही एक्सप्लेन करना चाहिए in front of the other party. और अगर insurance करवाने वाले को लगता है कि ये बात insurance करने वाली कंपनी को बताई जानी चाहिए तो उसको ज़रूर बतानी चाहिए। मैं इसको एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताता हूँ। मान लीजिए मिस्टर विकास हैं, मिस्टर विकास को हार्ट अटैक की प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम है और वो अपना लाइफ का insurance करवा लेता है। और आफ्टर सम मंथ, कुछ महीनों के बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद मिस्टर विकास की डेथ हो जाती है ड्यू टू हार्ट अटैक। तो यहाँ पर बाद में insurance कंपनी का पता लगता है कि इसने लाइफ insurance जो करवाया था उसमें ये बात छिपाई गई थी कि मिस्टर विकास को हार्ट अटैक की प्रॉब्लम ऑलरेडी हो चुकी है, ऑलरेडी है। तो यहाँ पर insurance कंपनी insurance का पैसा देने में, insurance का क्लेम क्लियर करने में मना कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर वो बात छिपाई गई थी। वहाँ पर इस तरह कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, वो वॉइड हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। ठीक है जी। तो मतलब क्या है कि जो भी मटेरियल बात है, जो भी मटेरियल पॉइंट है, वो दोनों ही पार्टी एक दूसरे को insurance का कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले ही क्लियर करेंगी। दूसरा पॉइंट है हमारे पास principle of insurable interest. I repeat, principle of insurable interest. It refers that there must be a such a relationship between the insured and the subject matter of insurance that the insured stands to benefit by its safety and to, lo- to lose by its loss. मैं रिपीट करता हूँ, मैं रिपीट करता हूँ। It refers that there must be a such a relationship between the insured and the subject matter of insurance that the insured stands to benefit by its safety and to lose by its loss. मैं आपको सिंपल लैंग्वेज सिखाता हूँ जरा, है क्या इसके अंदर, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा आपको। बड़ा सिंपल सा पॉइंट है कि ये कहता है कि जो व्यक्ति insurance करवा रहा है, जिस चीज़ का भी insurance करवा रहा है, जो व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति है, वो अगर किसी चीज़ का insurance करवा रहा है तो उस चीज़ के अंदर उसका इंटरेस्ट होना चाहिए। मतलब अगर वो चीज़ को नुकसान होता है तो वो नुकसान उस व्यक्ति का होना चाहिए, उस व्यक्ति का नुकसान होना चाहिए, तभी वह उस, उस चीज़ का insurance करवा सकता है। मान लीजिए एक व्यक्ति जिस घर में रहता है उस घर का insurance करवा रहा है, घर का फायर से रिलेटेड insurance करा रहा है, मतलब फायर का insurance करवा रहा है। अब उस घर को अगर आग लग जाती है तो घर को आग लगने से जो नुकसान होगा वो उस व्यक्ति का ही नुकसान होगा, तो वो व्यक्ति उस घर का, उस प्रॉपर्टी का insurance करवा सकता है। वो किसी ऐसी प्रॉपर्टी का insurance नहीं करवा सकता जिसमें उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। मान लो किसी कोई अनजान प्रॉपर्टी है, कोई दूसरे की प्रॉपर्टी है, वो व्यक्ति किसी दूसरे की प्रॉपर्टी का insurance नहीं करवा सकता, क्योंकि, क्योंकि दूसरे की प्रॉपर्टी में उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। अगर उसका नुक्स-, उस प्रॉपर्टी को नुकसान हो जाए तो वो नुकसान उस व्यक्ति का नहीं होगा। इसी मैनर में एक व्यक्ति, एक व्यक्ति अपनी वाइफ का, अपने चिल्ड्रंस का, अपने स्पाउस का, अपना, अ, फैमिली मेम्बर्स का insurance करवा सकता है। <clears throat> इसी तरह यहाँ पे मैं एक पॉइंट और आपको क्लियर करता हूँ। मान लीजिए मिस्टर ए को किसी, मिस्टर ए ने किसी को लोन दिया है, किसी चीज़ के अगेंस्ट, प्रॉपर्टी के अगेंस्ट। मान लीजिए, मैं फिर रिपीट करता हूँ, मान लीजिए ए, मिस्टर ए ने किसी दूसरे व्यक्ति को लोन दिया है against, against a building, building के अगेंस्ट उसने लोन दिया है, तो वो मिस्टर ए बिल्डिंग का insurance भी करवा सकता है, क्योंकि अब बिल्डिंग से होने वाला नुकसान उसका नुकसान होगा, उस, क्योंकि वो उसके पास as a pledge, as a गिरवी वो रखी हुई प्रॉपर्टी है। तो मैं यहाँ पे लास्ट में फिर रिपीट कर रहा हूँ इस सेकंड पॉइंट के अंदर, कोई भी व्यक्ति अगर किसी प्रॉपर्टी का, किसी के लाइफ का insurance करवाता है तो उसका उस प्रॉपर्टी के अंदर या उस लाइफ के अंदर उसका पर्सनल इंटरेस्ट होना चाहिए, तभी वो व्यक्ति उसका insurance करवा सकता है। किसी भी अनजान चीज़ का या अनजान, अनजान का, किसी भी अननोन चीज़ का वो व्यक्ति insurance नहीं, नहीं करवा सकता। Come to the third point, that is a principle of indemnity. अब प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी है क्या, जरा ध्यान से समझिए। It refers that insured can get only the compensation against actual loss and he cannot make profit out of the insurance. अब यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति, ये प्रिंसिपल क्या कहता है कि एक व्यक्ति केवल लॉस का ही कंपनसेशन की डिमांड कर सकता है, वो होने वाले लॉस से प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकता। वो क्या कर सकता है, होने वाले लॉस, लॉस की वजह से प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकता। इसको भी हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। इसमें आखिर क्या कहा गया है, इसमें यह कहा गया है, मान लीजिए एक मिस्टर, मिस्टर ए हैं, उसने अपने स्टो-, उसका स्टॉक था पचास हज़ार रुपये का, फिफ्टी थाउजेंड का स्टॉक था, और उसने सेवेंटी थाउजेंड का उसने क्या करवा लिया, इंश्योरेंस करवा लिया। स्टॉक था फिफ्टी थाउजेंड का, इंश्योरेंस करवा लिया सेवेंटी थाउजेंड का। अब यहाँ पे समझना, मान लीजिए ड्यू टू फायर वो सारा स्टॉक क्या हो जाता है, बर्नट हो जाता है, जल जाता है। अब इंश्योरेंस कंपनी उसको केवल फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ देगी, सेवेंटी थाउजेंड नहीं देगी। इस ग्राउंड पर भी नहीं देगी कि इंश्योरेंस सेवेंटी थाउजेंड का करवाया गया था, नहीं, स्टॉक कितने का था, फिफ्टी थाउजेंड का था, फिफ्टी थाउजेंड का बर्नट हो गया तो उसको केवल फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ ही मिलेंगे, सेवेंटी थाउजेंड नहीं मिलेंगे, वो उस पर प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकता। इसी को दूसरे एग्जाम्पल में समझाता हूँ मैं आपको। मान लीजिए किस मिस्टर ए का स्टॉक था पचास हज़ार रुपये का, फिफ्टी थाउजेंड का, और वो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का क्या करवा लेता है, वो इंश्योरेंस करवा लेता है। अब वो केवल थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का इंश्योरेंस करवा लेता है। अब इस केस में अगर वहाँ पे फायर लग जाती है, फायर हो जाती है और उसका सारा स्टॉक बर्नट हो जाता है, मान लो पचास के पचास हज़ार का स्टॉक को आग लग गई थी, तो यहाँ पर उसको थर्टी थाउजेंड ही मिलेंगे, फिफ्टी थाउजेंड नहीं मिलेंगे। इसके पीछे दो ग्राउंड है। पहला ग्राउंड तो ये कि उसने केवल थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का इंश्योरेंस करवाया था, यस, कि उसने केवल थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का इंश्योरेंस करवाया था और उसको केवल थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक ही मिलेंगे, उससे ऊपर का उसको इंश्योरेंस क्लेम पास हो ही नहीं सकता। यहाँ पर जो पार्टी है वो फिफ्टी थाउजेंड की डिमांड नहीं कर सकती क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड तक का इंश्योरेंस करवाया ही नहीं गया था। अल्टीमेटली अगर हम यहाँ पे इस पॉइंट की बात करें कि एक व्यक्ति इंश्योरेंस के थ्रू केवल अपने रो अपने लॉस की कंपनसेशन करवा सकता है, वो इंश्योरेंस के थ्रू प्रॉफिट की डिमांड नहीं कर सकता। चलिए, होपफुली ये तीन प्रिंसिपल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। Let us talk about the next principle, that is called principle of warranty. Principle warranty क्या कहता है? It refers that the insurance is, sorry, it refers that the insured is supposed to follow all the expressed and implied condition of the insurance contract. मैं रिपीट करता हूँ, it refers that the insured is supposed to follow all the express and implied condition of the insurance contract. इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं हम आपको। प्रिंसिपल ऑफ वारंटी क्या है? एक इंश्योरेंस करवाने वाले और इंश्योरेंस करने वाले दोनों के बीच में एक रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट होता है। उसके अंदर कुछ कंडीशंस दी होती हैं जिसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक होती है एक्सप्रेस्ड कंडीशन, दूसरी होती है इंप्लाइड कंडीशन। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर हाईलाइट हो रहा होगा, expressed and implied condition. Express condition क्या होती है और इंप्लाइड कंडीशन क्या होती है, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में कराता हूँ। एक्सप्रेस कंडीशन वो होती हैं जो कि बिल्कुल क्लियर कट इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर लिखी होती हैं, हम उनको मना नहीं कर सकते, वो एग्जैक्टली फॉलो करी जाएँगी, राइट। इंप्लाइड कंडीशंस वो होती हैं जो कि लिखी तो नहीं होती insurance कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर, लेकिन फिर भी एज्यूम्ड की जाती है कि इन चीज़ों को फॉलो किया जाएगा। तो जो insurance करवा रहा है वो एक्सप्रेस्ड वारंटी को भी फॉलो करेगा और और इम्प्लाइड कंडीशंस को भी, एक्सप्रेस एक्सप्रेस्ड कंडीशंस को भी फॉलो करेगा और इम्प्लाइड कंडीशंस को भी वो फॉलो करेगा। मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल के थ्रू सुनाता हूँ, समझाता हूँ इस पॉइंट को, सुनिए जरा। मान लीजिए एक शिप है, शिप मतलब जो समुद्र के अंदर चलता है, वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाता है। अब एक्सप्रेस गारंटी की बात करते हैं। मान लीजिए एक शिप है, शिप को बोल दिया गया, शिप चलने से पहले ये क्लियर कट उसके insurance में लिखा हुआ है कि एक शिप जब एक जगह से दूसरी जगह पर जाएगा तो बीच में जो पोर्ट्स पड़ते हैं, वो पोर्ट मतलब जितने स्टेशन पड़ते हैं, हम लोकल लैंग्वेज में बात करें तो जितने स्टेशन पड़ते हैं या पोर्ट पड़ते हैं, वो कितने पोर्ट पे रुकेगा और कितने पोर्ट्स पर नहीं रुकेगा, this is clearly mention on the insurance contract. तो वो उन पोर्ट पे नहीं रुक सकता जिन पे उसको रुकने की परमिशन <clears throat> नहीं दी गई है, और जिन पे उसको रुकने की परमिशन है वो केवल उन्हीं के ऊपर रुकेगा। So this is the this is the expressed condition. ये तो एक्सप्रेस लिखा हुआ है कि वो वहाँ पे रुकेगा और वो वहाँ कहाँ पर नहीं रुकेगा। लेकिन दूसरे पॉइंट आता है इंप्लाइड वारंटी। इंप्लाइड वारंटी या इंप्लाइड कंडीशन की बात करें, इंप्लाइड कंडीशन से मतलब ये है कि एक पर्टिकुलर रूट डिसाइड किया गया है कि जब एक शिप एक जगह से चल रहा है और दूसरी जगह पर पहुंचना है तो वो कौन कौन, कौन से रूट को फॉलो करेगा, कौन से रास्ते को फॉलो करेगा। मान लो दो या तीन रास्ते हैं, तो एक जो पर्टिकुलर रास्ता डिसाइड किया गया है या ऑलरेडी इंप्लाइड है कि नॉर्मली एक रास्ता ये वाला फॉलो किया जाता है जब एक शिप एक जगह से दूसरी जगह चलता है तो वो एक रास्ते को फॉलो करता है। उस ये एज्यूम किया जाता है insurance कॉन्ट्रैक्ट के अंदर भी कि वो उसी रास्ते को फॉलो करके जाएगा, किसी दूसरे रास्ते को फॉलो नहीं करे, करेगा। ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नहीं लिखा होता, लेकिन फिर भी ये एज्यूम किया जाता है, तो इसलिए क्या बोला जाता है, इंप्लाइड कंडीशंस बोली जाती है कि यही रास्ता फॉलो किया जाएगा और यही कंडीशंस फॉलो की जाएंगी। अगर <clears throat> जो इंश्योर्ड है, जो insurance करवा रहा है, अगर वो इस एक्सप्रेस्ड और इंप्लाइड दोनों कंडीशन को फॉलो नहीं करता तो insurance कंपनी क्लेम देने से मना कर सकती है। Hopefully this is clear to you. Now come on the fifth point, that is the principle of contribution. It refers that if the same subject matter except life is insured by more than one insurer, the actual loss will be shared by all the insurer, insurers. I repeat, it refers that if the same subject matter except life is insured by more than one insurer, the actual loss will be shared by all the insurers. इसको भी जरा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझना पड़ेगा, लेकिन पहले बता देता हूँ जो Principle of contribution है वो लाइफ insurance के कॉन्ट्रैक्ट पर अप्लाई नहीं होगा। ये जो Principle of contribution है ये केवल जनरल insurance के केस के ऊपर ही अप्लाई होगा, लाइफ insurance के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। मैं आपको इसके एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। मान लीजिए मिस्टर विकास है, वो उसकी एक हाउस प्रॉपर्टी है, उसका घर है, उसका मकान है, उसका एक हाउस है, वो है कीमत है उसकी सिक्स लाख रुपीज़ की। सिक्स लाख रुपीज़ की कीमत का मकान है। वो क्या करता है, उसका insurance मिस्टर ए का, सॉरी, वो उसका insurance ए कंपनी से एक लाख रुपए का, बी कंपनी से दो लाख रुपए का और सी कंपनी से तीन लाख रुपए का इंश्योरेंस करवा लेता है। टोटल कीमत होगी सिक्स लाख। सिक्स लाख को इसने वन टू थ्री तीन पार्ट में डिवाइड कर दी कि ए कंपनी से एक लाख रुपए का इंश्योरेंस करवा लिया, बी कंपनी से दो लाख का इंश्योरेंस करवा लिया, सी कंपनी से तीन लाख का इंश्योरेंस करवा लिया। अब अगर उसके मकान को कोई नुकसान होता है और ये सपोज करो कि पूरा का पूरा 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 जो हाउस है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो वो तीनों ही कंपनी से in ratio one two three, one raise to two, two raise to three की रेशो में वो तीनों से क्लेम लेगा इन the proportionate, proportionately लेगा। वो ये नहीं कह सकता कि तीनों कंपनी उसका पूरा पूरा क्लेम देंगी, जितना भी उसका नुकसान होगा वो प्रोपोर्शनेटली ही रिसीव करेगा। फॉर एग्जांपल अगर उसका नुकसान जो हुआ है वो हाउस प्रॉपर्टी का जो नुकसान हुआ वो केवल थ्री लाख रुपीज़ का हुआ है, तो वो तीनों ही कंपनी से proportionally one is to two, two is to three की रेशियो के अंदर वो उस क्लेम को रिकवर करेगा, रिकवर, रिकवर करवाएगा या रिकवरी लेगा या कंपनसेशन लेगा, वो उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं कर सकता या तीनों कंपनी से फुल फुल अमाउंट का क्लेम नहीं ले सकता। तो यहाँ पे तीनों कंपनी उसको अपने अपने कंट्रीब्यूशन के अपने अपने प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंगली उसको कंपनसेशन देंगी। चलिए, hopefully this is clear to you. Now come to the point number six, that is principle of subrogation. It refers that when the insurer compensates the insured, then all the rights related to the subject matter of insurance get transferred to the insurer. जरा ध्यान से समझना। It refers that when the insurer compensate the insured, then all the rights related to the subject matter of insurance get transferred to the insurer. इसको भी हम एक एग्जाम्पल की तरह समझते हैं, आपको ज़्यादा जल्दी समझ में आ जाएगा, आपको <clears throat> ज़्यादा जल्दी समझ में आ जाएगा। देखिए, मान लीजिए किसी बिजनेसमैन ने अपने स्टॉक का इंश्योरेंस करवाया। स्टॉक का इंश्योरेंस करवाने के बाद स्टॉक का इंश्योरेंस करवाया उसने, स्टॉक का इंश्योरेंस करवा के करवा लिया उसने, और बाय चांस उस स्टॉक का नुकसान हो गया due to any reason, due to any reason नुकसान हो गया, और इंश्योरेंस कंपनी उस स्टॉक की जो कंपनसेशन थी वो भी उस बिजनेसमैन को दे देती है, कंपनसेशन का पैसा बिजनेसमैन को दे दिया। अब जो स्टॉक का वेस्ट पड़ा है, जो स्टॉक का लास्ट में जो, अ, नुकसान होने के बाद जो वेस्ट पड़ा है, उस जो हम कहें कि अब कोई कबाड़ी वाला उसको खरीद सकता है या कुछ पैसे उसके रिकवर किए जा सकते हैं, वेस्टेज या स्क्रैप के रूप में उसको सेल किया जा सकता है, जो वेस्टेज पड़ा है स्टॉक का, उस स्क्रैप को सेल करने का राइट इंश्योरेंस कंपनी के पास ट्रांसफर हो जाएगा, वो बिजनेसमैन के पास नहीं रहेगा। ये प्रिंसिपल ये कहता है कि जब एक बिजनेसमैन को उसका कंपनसेशन मिल चुका है तो जितना जो ओनरशिप थी उस स्क्रैप की, उस स्टॉक की, जो उसकी वेस्टेज की, वो ओनरशिप इंश्योरेंस कंपनी के पास ट्रांसफर हो जाएगी और इंश्योरेंस कंपनी ही उसको बेचकर जो पैसा अर्न होगा वो इंश्योरेंस कंपनी का होगा, ओनर का या बिजनेसमैन का वो, वो पैसा नहीं हो सकता। Hopefully it is clear to you. Now come on the point number seven. Point number seven की बात करते हैं, principle of mitigation of loss. ये प्रिंसिपल बड़ा इंटरेस्टिंग है, जरा ध्यान से सुनना। ये प्रिंसिपल क्या कहता है? It refers that the insured should try to minimise loss of the subject matter of the insurance even if it is insured. I repeat, it refers that the insured should try to minimise the loss of the subject matter of the insurance even if it is insured. इसका मतलब क्या है कि अगर कोई व्यक्ति किसी चीज़ का इंश्योरेंस करवा लेता है तब भी उसको उस, उस एसेट की सेव करने की, सेफ्टी करने की, उसको संभाल के रखने की उसकी जिम्मेदारी बनती है। मैं आपको इसका एक और एग्जांपल बताता हूँ। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने अपनी बिल्डिंग का इंश्योरेंस करवा लिया, फायर से रिलेटेड इंश्योरेंस करवा लिया, फायर का इंश्योरेंस करवा लिया कि अगर उसकी बिल्डिंग में फायर लग जाती, आग लग जाती है और फायर की वजह से उसकी बिल्डिंग में कोई नुकसान होगा तो इंश्योरेंस कंपनी उसको कंपनसेशन देगी। अब बाय चांस उसकी बिल्डिंग में आग लग जाती है तो अब इंश्योरेंस करवाने वाला ये सोच के आराम से नहीं बैठ सकता कि मैंने तो इंश्योरेंस करवाया हुआ है, अपने इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम ले लेंगे। नहीं, ऐसा नहीं बनता। ये इंश्योरेंस करवाने वाले की एक मॉरल ड्यूटी बनती है कि वो पूरी कोशिश करे जिससे कि फायर की वजह से नुकसान कम से कम हो। ऐसे वो उसको उस बिल्डिंग की उतनी ही सेफ्टी करनी है जितनी सेफ्टी वो अगर इंश्योरेंस ना करवाता तब करता। I mean to से उसको हर वो प्रयास करना है, हर वो एफर्ट्स करना है जिससे कि नुकसान कम से कम हो। This is the principle of mitigation of loss, ताकि नुकसान कम से कम हो, राइट। ये हमारा principle of, uh, mitigation of loss कहता है। इसके बाद हम आते हैं लास्ट में, that is a principle of proximate causes. Principle of proximate cause क्या है? It refers that the proximate और nearest cause and not the remote cause shall be considered to establish the responsibility of bearing the losses. I repeat, it refers that the proximate or nearest causes and not the remote cause shall be considered to establish the responsibility of bearing the loss. अब ये थोड़ा सा, अ, ध्यान से समझने वाला पॉइंट है। ये पॉइंट क्या कहता है? अक-, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग ये है कि जब भी इंश्योरेंस, एक इंश्योरेंस कंपनी है जो इंश्योरेंस कर रही है और एक व्यक्ति जो इंश्योरेंस अपने इंश्योरेंस करवा रहा है, किसी भी चीज़ का, स्टॉक का, प्रॉपर्टी का, एसेट का, वो इंश्योरेंस करवा रहा है। आप जरा इसको ध्यान से समझना। कुछ कॉजेज तो क्लियरली डिफाइन कर दिए जाते हैं इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से कि अगर इन, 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 इन रीजन की वजह से अगर कोई नुकसान होता है तो इंश्योरेंस कंपनी उसको कंपनसेट करेगी, लेकिन फ्यूचर is uncertain. कुछ ऐसे कॉज भी बन सकते हैं जिन कॉजेज को इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन इस केस में ये देखा जाता है कि तो इस केस में ये देखा जाता है कि जो ऐसे रीजंस जिनको कि इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मेंशन नहीं किया गया है, तो क्या ऐसे रीजंस के लिए अगर नुकसान हुआ है तो ऐसे रीजंस के लिए क्या इस नुकसान को इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा कंपनसेट किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये पॉइंट आता है कि अगर ऐसे रीजंस जिनको इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मेंशन नहीं किया गया है और लेकिन अगर ऐसे रीजंस नियरेस्ट रीजन हैं, नियरेस्ट रीजंस हैं जो कि अज्यूम किए जा सकते हैं कि ऐसे ऐसे रीजंस की वजह से नुकसान हो सकता है, जो कि बिल्कुल नियर बाय के रीजंस हैं, उनके लिए इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देगी, मतलब कंपनसेशन करेगी। और अगर बहुत ज़्यादा रिमोट रीजंस हैं, बहुत ज़्यादा दूर के रीजंस हैं जो कि नहीं माने जा सकते, तो उनके लिए इंश्योरेंस कंपनी क्लेम नहीं देगी। मैं इसके लिए एक छोटा सा एग्जांपल आपको देता हूँ। मान लीजिए कोई शिप जा रही है और शिप के अंदर स्टॉक रखा हुआ है, ठीक है जी, और स्टॉक का हमने क्या करवा लिया, इंश्योरेंस करवा लिया।
शिप समुद्र के बीच में है, बार बार उसकी आइसबर्ग, समुद्र के बीच में आइसबर्ग एस्टेब्लिश हो जाती है कई बार, आइसबर्ग से बार बार शिप की क्या हो रही है, फ्रिक्शन अराइज हो रही है, जिसकी वजह से स्टॉक भी डैमेज हो गया, राइट। अब अगर insurance कंपनी ये कहे कि हमने तो इसके लिए insurance किया ही नहीं स्टॉक की डैमेज के लिए due to this friction with iceberg, तो यहाँ पर insurance कंपनी इस बात को मना नहीं कर सकती, क्योंकि ये नियरेस्ट रीजन है, स्टॉक डैमेज हो सकता है whenever there is a friction between the iceberg and the ship. So यहाँ पर ये क्या है, नियर बाई रीजन है, इसके लिए insurance कंपनी क्लेम देगी। अगर कोई रिमोट रीजन होता तो insurance कंपनी उसके लिए मना कर सकती थी। होपफुली आपको ये एट के एट प्रिंसिपल्स आपको समझ में आए होंगे। और एग्जाम मैं आप डियर स्टूडेंट्स, मैं आपसे फिर एक अपील करता हूँ कि ये जो आठ के आठ प्रिंसिपल हैं, एट प्रिंसिपल्स हैं, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है from exam point of view से, तो इसको बड़े ध्यान से समझना। और मैंने भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको विद एग्जाम्पल्स ये सारे Principles of insurance आपको क्लियर करूँ। So at last I thanks to all of you.